नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी टाइम चैनल में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे हुआवेई और जो उनकी CFO है मेंग वानझोउ, जो कि अब कनाडा ने उनको अरेस्ट किया है जब वो वैंकूवर एयरपोर्ट पर अपने प्लेन्स बदल रहे थे 1 दिसंबर 2018 को। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि उनको अरेस्ट क्यों किया गया है और अब अब वो अरेस्ट हो रही हैं तो कनाडा में अरेस्ट हुई हैं तो वहाँ से उनको अमेरिका में एक्स्ट्राडिशन या फिर उनका जो प्रत्यर्पण है वो क्यों हो रहा है, ठीक है। तो देखिए, मैं आपको पहले बता देता हूँ कि जो हुआवेई है वो नेटवर्क इक्विपमेंट प्रोवाइडर है, एक largest, one of the largest जो नेटवर्क के जो उपकरण बनाते हैं कंपनियों को जो वो ये बेचते हैं, वो वन ऑफ द लार्जेस्ट है पूरे वर्ल्ड में। और अभी जो 5G टेक्नोलॉजी आ रही है उसमें हुआवेई जो है एक अग्रणी कंपनी है, ठीक है। और जो मेंग वानझोउ है वो हुआवेई की CFO हैं, मतलब मुख्य वित्तीय अधिकारी है, चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर हैं। और जो इनके संस्थापक हैं रेन ज़ेंगफी, वो उनकी बेटी हैं। तो ये कहा जा रहा है कि जो ये जो CFO हैं मेंग वानझोउ जो हैं वो आने वाले टाइम पे जो हुआवेई की पूरी चेयरपर्सन बन सकती हैं, कंप्लीट टेक ओवर वो कर सकती हैं। तो एक एज ए हायर वो देखी जा रही हैं। और अब यहाँ पर उनका अरेस्ट होना एक नाटकीय ढंग से एक जो पूरा जो सिनेरियो क्रिएट कर रहा है कि इतनी बड़ी मल्टीनेशनल कंपनी की CFO का अरेस्ट होना कहाँ तक सही है और इससे आगे जाकर क्या-क्या कॉन्सिक्वेंसेस आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। उससे पहले आपको बता देता हूं कि जो हुआवेई है वो सेकेंड लार्जेस्ट स्मार्टफोन मैन्युफैक्चरर है आफ्टर सैमसंग, और इसके जो प्रोडक्ट्स हैं 170 से भी ज़्यादा देशों में बेची जाती हैं, ठीक है। और जो अमेर-, जो चाइना है, चाइना जो है टोटली हुआवेई के ऊपर डिपेंड है, क्योंकि वो एक फास्टेस्ट ग्रोइंग टेक्नोलॉजिकल जायंट है और इसको ग्रो करने से अमेरिका और यूरोपियन जो कंट्रीज हैं उसके ऊपर चाइना की डिपेंडेंसी खत्म हो जाती है। तो कुछ लोग इसको एक प्रकार से साजिश मान रहे हैं इस कंपनी को खत्म करने के लिए। अब हम देखते हैं कि जो हुआवेई है जो है उनकी CFO जो है अरेस्ट क्यों हुई है। देखिए, इसका जो सीधा संबंध है वो है अमेरिका के ईरान के ऊपर जो सैंक्शंस हैं जो उसने लगा रखे हैं उसकी जो अवहेलना करना है। तो उसने अपने वक्तव्य में अमेरिका ने यही कहा है कि जो हमारे जो ट्रेड सैंक्शंस हमने ईरान के ऊपर लगाए हैं वो जो हैं हुआवेई ने उसको उल्लंघन किया है। तो देखिए उसके सैंक्शंस क्या-क्या थे। Trump, who has long rallied against the nuclear deal as one-sided and flawed, gave foreign companies 90 to 80 days to wind down their business with Iran. देखिए ये सबसे मेन यहाँ पर जो सैंक्शन था जिस कारण से हुआवेई के ऊपर एक सैंक्शंस लगा दिए गए हैं अब, कि ट्रंप ने ये कहा था कि जो भी विदेशी कंपनियाँ हैं वो ईरान के साथ में बिजनेस नहीं कर सकती हैं, लेकिन देखिए हुआवेई जो है वो अब तक ये नकारता आ रहा है कि हमारा ईरान के साथ में कोई भी ट्रेड नहीं है। तो देखिए अब वो किस प्रकार से उसके साथ में व्यापार कर रहा था ईरान मार्केट साथ में। देखिए suppose this is Huawei company और ये ईरान का मार्केट है, ठीक है। और अब यहाँ पर अगर ये कंपनी डायरेक्ट ईरान के साथ में व्यापार करती है तो यहाँ पर मौजूद हैं यूएस सैंक्शंस, ठीक है, इसके प्रतिबंध यहाँ पे लगा रखे हैं, कोई भी विदेशी कंपनी नहीं कर सकती। अब डायरेक्टली हुआवेई जो है वो ईरान के मार्केट में तो अपना काम कर नहीं सकती, अपना माल बेच नहीं सकती, तो उसने क्या किया कि बीच में अपनी एक इंटरमीडिएरी स्काईकॉम नाम की एक कंपनी उसने बनाई, ठीक है, और वो ये दर्शाता आ रहा है कि वो इसकी कंपनी नहीं है, ये इसके साथ में नॉर्मली ट्रेड इसके साथ है, लेकिन डायरेक्ट वो मानने से इनकार करता है कि जो स्काईकॉम जो है वो उसकी कंपनी है। लेकिन अमेरिका ये कहता है कि ये जो स्काईकॉम है वो सीधे सीधे हुआवेई ही की ही एक कंपनी है। तो इस प्रकार से हुआवेई जो है वो ईरान के मार्केट में अपना माल डायरेक्ट बेच रहा है और वो वायलेट करता है यूएस सैंक्शंस को। अब देखिए अमेरिका क्या कहता है कि ये जो CFO है हुआवेई की या हुआवेई जो कंपनी है, misled multinational banks about Iran link transactions putting the bank at risk of violating US sanctions. मतलब कि जो हुआवेई जो कंपनी है उसने अब ये इसके साथ तो व्यापार कर रहा है, व्यापार करेगा तो पैसे का लेन देन होगा, लेकिन हुआ अमेरिका ये कहता है कि हुआवेई ने जितने भी मल्टीनेशनल बैंक्स हैं जिनके साथ में वो ट्रांजैक्शंस कर रहा है, अपने पैसों का लेन देन कर रहा है ईरान से चाइना में या कहीं पे भी जो ट्रांजैक्शंस कर रहा है ईरान के अंदर, उसने उनको ये नहीं बताया कि ये कंपनी जो वह है हुआवेई की ही कंपनी है। इससे ये जो बैंक्स हैं जो चाइना की कंपनी और ईरान की कंपनी के बीच में एक इंटरमीडिएटरी का काम कर रहे थे, वो भी एक प्रकार से इन सैंक्शंस को वायलेट करता है। तो बैंक्स अब खतरे में आ चुके थे। तो इसीलिए अमेरिका ने अब ये माना है कि हुआवेई ने गलती करी है, तो इसीलिए उसकी जो CFO है, चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर जो है, क्योंकि उसका मेन काम होता है फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस जो होता है एक कंपनी से दूसरे कंपनी या एक कंपनी से पूरे कंट्री के अंदर जो भी बिजनेस होता है उसकी लेन देन का रेखा जोखा जो होता है वो CFO के अंडर में होता है। तो इसीलिए उसने 1 दिसंबर 2018 में कनाडा को ये कहा कि आप मेंग वैंगजू जो है CFO उनको अरेस्ट कीजिए और हमें उसे प्रत्यर्पण करवाइए। तो 6 मार्च में जाके अब एक कोर्ट केस होने वाला है और कनाडा की जो सरकार है वो प्रत्यर्पण के लिए मंजूर हो चुकी है, लेकिन अगर जुडिशरी वहाँ की ये अलाउ कर देती है प्रत्यर्पण, जो वहाँ के जो लॉ मिनिस्टर है अगर वो फाइनली उस पर साइन करते हैं तो जो मेंग वेंगजू जो है उनको अमेरिका में एक्स्ट्राडेट कर दिया जाएगा और अमेरिका में उनके ऊपर चार्जेस लगेंगे और अगर वो चार्जेस साबित होते हैं तो उनको कम से कम 30 साल तक की सज़ा यहाँ पर हो सकती है। देखो दोस्तों, अब यहाँ पर हम देखते हैं कि चाइना का अब इन दोनों कंट्रीज के साथ में, कनाडा और यूएस के साथ में कैसा रिलेशन है। जब से जो CFO उनकी जो अरेस्ट हुई है तब से कनाडा और अमेरिका और चाइना के बीच में जो रिलेशन है बहुत ही तनावपूर्ण हो चुका है, टेंस रिलेशंस हो चुके हैं। तो इसके लिए रिटेलिएटरी एक्शन जो है चाइना ने लिया है और चाइना ने कम से कम कनाडा के दो सिटीजन्स को डिटेन किया है और जो अमेरिका और जो चाइना है उसके बीच में ट्रेड वॉर चल रहा है। तो मतलब जो एक दूसरे के ऊपर जो इंपोर्ट और एक्सपोर्ट जो रहता है वो बढ़ा देना, कस्टम ड्यूटी बढ़ा देना, तो एक प्रकार से ट्रेड वॉर है। तो ये जो तीन कंट्री हैं one of the world's largest countries हैं और इनमें बहुत बड़ी पॉपुलेशन भी रहती है और इनके बीच में जो डिसरप्शंस होते हैं वो पूरे वर्ल्ड मार्केट को हिलाकर रख देते हैं। तो I hope कि ये जो रिलेशंस हैं इनके थोड़ा सुधरें और जिससे वर्ल्ड मार्केट को डिसरप्शन ना हो, क्योंकि डिसरप्शंस होते हैं तो सबसे पहले जॉब लॉसेस होते हैं। और उदाहरण के लिए मैं बताता हूँ, जब हुआवेई के ऊपर ये सैंक्शंस लगाए गए हैं और जब पकड़ में आई है तो जो ईरान के अंदर जो इंडियंस हैं जो हुआवेई कंपनी में काम कर रहे थे उनको तुरंत वहां से नौकरी से निकाल दिया गया। और इसी प्रकार से और भी एक्शंस जो है अमेरिका अब लेगा। और अमेरिका ने जो बाकी के जो कंट्रीज हैं जैसे New Zealand, Australia, European countries, उन तक को, इंग्लैंड तक को ये कह दिया है कि हुआवेई के साथ में अपना ट्रेड खत्म करें। इससे क्या हुआ कि जो जो इक्विपमेंट, जो टेलीकॉम कंपनी जो थी वहाँ की बीटी जो है इंग्लैंड में, उसने हुआवेई के साथ में अपना करार जो है ख़त्म किया, क्योंकि जो 5G technology है उसकी होड़ में जो हुआवेई जो है बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। और यहाँ तक कि इंडिया ने भी हुआवेई को इंडिया में आ, आने के लिए कहा था और 5G के ऊपर ट्रायल करने के लिए कहे थे। तो अब यहाँ पर जो अमेरिका जो है वो लॉबिंग कर रहा है कि हुआवेई को इस करार से हटाया जाए और हुआवेई जो है वो ये आरोप लगा रहा है कि अमेरिका इन्फ्लुएंस कर रहा है इंडियंस को, इंडियन गवर्नमेंट को कि 5G की टेक्नोलॉजी में उसको हटाया जाए। यहाँ तक कि ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और यूरोपियन कंट्रीज़ में से बहुत सी कंट्रीज़ ने भी हुआवेई के साथ में अपना करार ख़त्म किया है। तो एक प्रकार से वर्ल्ड ट्रेड के लिए ये जो बीच में जो टेंस रिलेशंस हैं ये सही नहीं है और इससे मार्केट जो है वो फ्लक्चुएट होंगे, ऊपर नीचे होंगे। और I hope कि ये जो रिलेशंस हैं ये सुधरें और मार्केट स्टेबलाइज हो, और क्योंकि रिलेशन जितना ज़्यादा ख़राब होते जाएंगे उससे मिलिट्रिकल एस्केलेशंस जो होती हैं वो बढ़ने के खासा इजाफा हो सकता है, क्योंकि ये माना जाता है कि जो हुआवेई जो है वो चाइना की जो आर्मी है उसमें उसके लिए काम करती है और जो उनके संस्थापक है रेन ग्वेंजी गेनफी जो हैं उनका जो शी जिनपिंग जो चाइना के जो राष्ट्रपति उनके साथ बड़े अच्छे रिलेशंस भी हैं। और ये अमेरिका और जो यूरोपियन कंट्रीज वो ये मान रही हैं कि जो हुआवेई के जो इक्विपमेंट्स हैं वो एक प्रकार से दूसरे देशों की जासूसी करने में सक्षम होते हैं, मतलब बगिंग बग्स लगा देते हैं जैसे हम कहते हैं, तो वो उनको यूज़ करने से मना कर रहा है।